भारतीय संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। हालाँकि संविधान सभा द्वारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को औपचारिक रूप से भारतीय संविधान को अंगीकृत किया गया, जिसके उपलक्ष्य में प्रत्येक वर्ष 26 नवंबर को संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। संविधान दिवस एक तरह से हमें एक अवसर भी प्रदान करती है कि इसी बहाने हम थोड़ा रुकें और विचार करें कि भारतीय संविधान का उद्देश्य क्या था। महीनों सड़कें रोक कर रखना, अव्यवस्था एवं अलगाव पैदा कर देना, दूसरे नागरिकों की सुरक्षा खतरे में डाल देना, भीड़ एवं हत्या तथा सड़क की ताकत के बल पर जबरदस्ती अपनी बात मनवाना क्या संविधान सम्मत है? अगर यह सब करने वाले संविधान समर्थक हैं तो संविधान विरोधी कौन है? हमें संविधान के सच्चे रक्षक एवं विरोधियों की पहचान करनी होगी, तभी संविधान अपने उद्देश्यों की पूर्ति कर पाएगा। आज अपने आप को संविधान का सबसे बड़ा हितैषी दिखाने की कोशिश करने वाले कम्युनिस्ट दूसरी पार्टियों के नेता समय समय पे अपने वक्तव्यों द्वारा संविधान विरोधी अपनी मानसिकता का प्रदर्शन करते रहे हैं। 4 जून 1985 को केरल उच्च न्यायालय में कांग्रेस के नेता केसी चांडी ने सीपीएम नेता तत्कालीन केरल सरकार में मंत्री आर बालाकृष्णन पिल्लई के खिलाफ मुकदमा दायर करते हुए आरोप लगाया था कि 25 मई 1985 को उन्होंने केरल के लोगों को आतंकवाद के लिए भड़काया तथा पंजाब मॉडल के तर्ज पर केंद्र सरकार के खिलाफ युद्ध छेड़ने के लिए उकसाया। वर्ष 2022 में कम्युनिस्ट पार्टी के नेता साजी चेरियन ने संविधान विरोधी बयान देते हुए भारतीय संविधान को शोषण का पोषक बताया था, जिसके बाद उन्हें केरल की पिनराई विजयन की सरकार से इस्तीफा देना पड़ा। इसी तरह इस वर्ष फरवरी में तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने नए संविधान की वकालत करते हुए अपना संविधान विरोधी चेहरा उजागर किया था। भारत के कम्युनिस्ट नेताओं का यह चरित्र नया नहीं है। शुरू से ही वह प्रेरणा के लिए भारत के बजाय रूस एवं चीन की तरफ देखते रहे हैं। उनके इसी चरित्र का उल्लेख करते हुए 8 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को महात्मा गांधी ने कहा था, आप कम्युनिस्ट के बारे में अधिक दुखद बात यह है कि भारत में विश्वास करने और इसकी बेजोड़ संस्कृति से प्रेरणा लेने के बजाय आप यहाँ रूसी सभ्यता को पेश करना चाहते हैं, जैसे कि रूस आपकी मातृभूमि थी। हिंसा एवं तानाशाही में कम्युनिस्ट आस्था पर टिप्पणी करते हुए बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था, कम्युनिस्ट कहते हैं कि साम्यवाद की स्थापना के केवल दो साधन हैं। पहली हिंसा है, इससे कम कुछ भी मौजूदा व्यवस्था को तोड़ने के लिए पर्याप्त नहीं होगा। दूसरा है सर्वहारा वर्ग की तानाशाही।
नई व्यवस्था को जारी रखने के लिए इससे कम कुछ भी पर्याप्त नहीं होगा। वहीं दूसरी तरफ राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हमेशा ही भारतीय संविधान, उसकी भावना एवं उसके उद्देश्यों, सिद्धांतों के साथ खड़ा रहा है, जिसका उदाहरण है समय समय पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघ चालक डॉक्टर मोहन भागवत द्वारा दिए गए वक्तव्य। देश को संविधान में दिखाए गए मार्ग पर चलने का आह्वान करते हुए 3 अक्टूबर 2014 को नागपुर में विजयादशमी उत्सव को संबोधित करते हुए संघ प्रमुख ने कहा कि ऐसी नीतियां चलाकर देश के जिस स्वरूप के निर्माण की आकांक्षा अपने संविधान ने दिग्दर्शित की है, उस ओर देश को बढ़ाने का काम करना हो। भारत का संविधान किस प्रकार भारतीय संस्कृति का सम्मिश्रण है, इस पर प्रकाश डालते हुए 9 जून 2016 को नागपुर में संघ शिक्षा वर्ग तृतीय वर्ष समापन समारोह को संबोधित करते हुए डॉक्टर भागवत ने कहा था कि इस देश की संस्कृति हम सबको जोड़ती है, यह प्राकृतिक सत्य है। हमारे संविधान में भी इसी भावनात्मक एकता पर बल दिया गया है। हमारी मानसिकता इन्हीं मूल्यों से ओतप्रोत है। यही नहीं, 18 सितंबर 2018 को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित भविष्य का भारत कार्यक्रम में एक प्रश्न के उत्तर में भारतीय संविधान का महत्व बताते हुए RSS सरसंघ चालक डॉक्टर मोहन भागवत ने कहा कि स्वतंत्र भारत के सब प्रतीकों के अनुशासन में उसका पूर्ण सम्मान करके हम चलते हैं। हमारा संविधान भी ऐसा ही प्रतीक है। शतकों के बाद हमको फिर से अपना जीवन अपने तंत्र से खड़ा करने का जो मौका मिला, उस पर हमारे देश के मूर्धन्य लोगों ने, विचारवान लोगों ने एकत्रित आकर विचार करके संविधान को बनाया।
अब ये जो सारी बातें हैं तो विचार आता है कि आधुनिक जीवन में, हमारे प्रजातांत्रिक देश में हमने एक संविधान का स्वीकार किया। तो स्वीकार किया है तो क्या वो संविधान भी हमारे लोगों ने तैयार किया है ना। अपना संविधान अपने देश का कॉन्सेंसस है और इसलिए उस संविधान के अनुशासन का पालन करना ये सबका कर्तव्य है। संघ इसको पहले से मानता है। अभी तक जो मैंने बोला है उससे उसमें कुछ नहीं है और उल्टा नहीं है, और उसमें जो कुछ है उसी को मैंने अपने शब्दों में बोला है। उस संविधान की भावना का पूर्ण, कल मैंने कहा स्वतंत्र भारत के सब प्रतीकों के अनुशासन में उसका पूर्ण सम्मान करके हम चलते हैं। हमारा संविधान भी ऐसा एक प्रतीक है।
शतकों के बाद हमको फिर से अपना जीवन अपने तंत्र से खड़ा करने का जो मौका मिला, उस पर हमारे देश के मूर्धन्य लोगों ने, विचारवान लोगों ने एकत्रित आकर विचार करके संविधान को बनाया है। वो ऐसे ही नहीं बना, उसके एक एक शब्द का बहुत खल हुआ है और उनको लेकर सर्वसहमति उत्पन्न करने के पूर्ण प्रयास के बाद जो सहमति बनी वो संविधान के रूप में अपने पास आई। उसकी एक प्रस्तावना है, प्रियम्बल है, उसमें नागरिक कर्तव्य बताए हैं, उसमें डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स है और उसमें नागरिक अधिकार दिए हैं। बाकी कानून वगैरह उसके आधार पर जो बने वो बदलते रहते हैं, उस बदलने का प्रावधान उस संविधान में है, वो चलते रहता। उसके लिए फोरम है भारत की संसद, उसके इंटरप्रिटेशन के लिए कोर्ट का मत लिया जाता है। यह व्यवस्था है, उस व्यवस्था में से चलेगा वो जैसा चलना है। लेकिन ये जो चार बातें हैं और कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस, वो हमारा कॉन्सेंसस है, उसको मानकर ही सबको चलना है, सबको चलना चाहिए, ऐसा हम मानते हैं, हम वैसा चलते हैं। मैं केवल प्रियम्बल पढ़ देता हूं। We the people of India, having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic. ये सोशलिस्ट सेक्युलर बाद में आया, सबको पता है, लेकिन अभी है तो उसको भी पढ़ा है मैंने। And to secure to all its citizens justice, social, economic and political, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and of opportunity. अब आगे की और एक महत्व की बात है जिसको डॉक्टर अंबेडकर साहब ने अपने संविधान सभा के भाषण में कहा था, and to promote among them all fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation. संविधान सभा में उन्होंने कहा था कि हमारे आपस की लड़ाई के कारण विदेशी जीते और हमको गुलाम बनाया। मैं भाव बता रहा हूं, शब्द उनके हैं, आप पढ़ सकते हैं। हमने बंधुभाव, अभी अभी भी हम संसद में बैठे परस्पर विरोधी कैंप में, एक दूसरे के विरोधी बनकर, ये तो तंत्र की मजबूरी है, लेकिन इन सब के बावजूद हम सब एक है, ऐसा बंधुभाव उत्पन्न हमने नहीं किया तो फिर कौन से दिन देखने पड़ेंगे बता नहीं सकते। उनके शब्द आप पढ़ लीजिए।
वास्तव में संविधान का रक्षक कौन है और विरोधी कौन है, यह 1975 में ही साबित हो गया था, जब कांग्रेस पार्टी की इंदिरा गांधी की सरकार ने संविधान का माहौल बनाते हुए देश में आपातकाल लगाया और कम्युनिस्ट पार्टी ने उसका समर्थन किया था।